हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप सब? आप सभी का बहुत बहुत स्वागत आपके अपने चैनल पर। जैसे कि आप सब जानते हैं कि सक्सेस की 90s आप सभी का बढ़िया सा प्रैक्टिस सेट करवा रहा है। एक आखिरी बार ये पूरा वीडियो ज़रूर देख कर जाइएगा। इसमें खूब सारे क्वेश्चंस और बहुत सारे सब्जेक्ट, जितने टॉपिक हैं सब क्लियर, आउट ऑफ पूरा का पूरा सिलेबस यहाँ पर क्लियर होने वाला है आप सभी का। तो जितने भी third semester या फिर जिनके लिए उपयोगी है वो सारे लोग देख लें। एटलीस्ट ये वीडियो सभी के लिए उपयोगी है, जो लोग देखेंगे उन्हीं का फ़ायदा होगा। तो चलिए आज का सेशन यहीं पर स्टार्ट करते हैं कि आज हम सामाजिक विज्ञान में आपके लिए सुपर फास्ट क्वेश्चंस की एक सीरीज लेके आए हैं और खूब सारे क्वेश्चंस हैं आज इसमें। पहला क्वेश्चन आपका, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो जब भारत में अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह हुआ था उस समय भारत का जो गवर्नर जनरल था वो लॉर्ड कैनिंग था। अगला क्वेश्चन आपका है, अठारह सौ छाछठ में लंदन में दादा भाई नौरोजी ने किस संगठन की स्थापना की थी? इसमें आपका आंसर होगा द ईस्ट इंडिया एसोसिएशन की स्थापना की थी। अगला क्वेश्चन आपका, स्थानीय सुशासन के पिता के स्वरूप में कौन जाना जाता है? तो वो आपका होगा लॉर्ड रिपन। ठीक है, तो स्थानीय सुशासन के पिता के रूप में लॉर्ड रिपन को जाना जाता है। इनका संबंध बहुत सारे कामों से, इन्होंने बहुत सारे इंडिया में स्ट्रक्चरल वर्क किया है, तो इसको भी जाना बहुत इंपॉर्टेंट है। जितना आपका वो अंग्रेजी राज्य था वहाँ पर हमने इसको पढ़ाया है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। एकमात्र वायसराय थे जिनकी हत्या जो है भारत में हत्या कर दी गई, इसका आपका आंसर होगा लॉर्ड मेयो। इनका जो है, इनके नाम से जो अस्पताल वगैरह बना हुआ है, हॉस्पिटल बना है लखनऊ में मेयो का, तो ठीक है, उसी की दिल्ली में भी एक है, तो ये आपका हो जाएगा। जो वायसराय थे है ना, जिनकी भारत में हत्या कर दी गई, वो लॉर्ड मेयो थे। अगला क्वेश्चन आपका, कौन भारत का पहला वायसराय था? ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, पूरा पूरा आपका बहुत इंपॉर्टेंट है, आप कोई भी पेपर में इसको पा सकते हैं क्वेश्चन को। तो कौन भारत का पहला वायसराय था? लॉर्ड कैनिंग जो था वो भारत का पहला वायसराय था। अगला क्वेश्चन, इनमें से कौन भारत के पहले गवर्नर जनरल थे? तो इसमें आपको बताना होगा लॉर्ड विलियम बेंटिंक जो थे वो भारत के पहले गवर्नर जनरल थे। याद रखिएगा, ये पूछा ये जा रहा है कि भारत के पहले गवर्नर जनरल, तो यहाँ पर आपका गवर्नर नहीं गवर्नर जनरल पूछा जा रहा है, इतना याद रखिएगा। और इसका आंसर आपका लॉर्ड विलियम बेंटिंक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, सैयद वंश के संस्थापक कौन थे? आपका उत्तर होगा खिज्र खां। अगला क्वेश्चन, गुप्त सम्राट में से किसे विक्रमादित्य के रूप में जाना जाता था? आपका उत्तर होगा चंद्रगुप्त द्वितीय को विक्रमादित्य के नाम से जो है रूप में जाना जाता था, यानी कि आपका आंसर ये चंद्रगुप्त द्वितीय होगा।
चलिए अगला आपका देख लेते हैं क्वेश्चन, और ये रहा आपका, जिस किसने जो है कवि राजमार्गा लिखा था? ये आपका होगा उत्तर अमोघ वर्ष ने कवि राजमार्गा लिखा था। कांचीपुरम में कैलाशनाथ मंदिर का निर्माण द्वारा किया गया था। तो कांचीपुरम में जो है कैलाशनाथ मंदिर नरसिंह वर्मन द्वारा जो है यहाँ पर बनाया गया था। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। यात्री जो चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल के दौरान भारत आया था। देखिए प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है, जैसे कि यहाँ पर आया था कि आपको बताना था कि जो विदेशी हैं जो भारत में भ्रमण के लिए आए उनके नाम बताना था। तो वहाँ पे हमने दो नाम लिखवाए थे आपको, दो ना कई सारे हैं, तो हमने बताया था मेगस्थनीज, फाहियान और वहाँ पर तब और भी नाम आपको बताए थे। तो यहाँ पर मेगास्थनीज था। मेगास्थनीज की जो जो पुस्तक है वो इम्पोर्टेंट है, इंडिका, वो भी आप जान लीजिए, इनकी जो मेगास्थनीज की पुस्तक है इंडिका, ठीक है, ये इसका क्वेश्चन प्रीवियस ईयर का है। और ये जो क्वेश्चन है चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल के दौरान भारत आया था, वो आपका मेगास्थनीज होगा। अगला वाला क्वेश्चन देख लेते हैं। भारत छोड़ो आंदोलन के समय वायसराय कौन था? तो जब भारत छोड़ो आंदोलन हो रहा था उस टाइम जो है लॉर्ड लिनलिथगो, ठीक है, लॉर्ड लिनलिथगो, ठीक है, ये आपके जो है भारत छोड़ो आंदोलन के समय वायसराय थे। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। भारत माता नामक प्रसिद्ध पेंटिंग के चित्रकार कौन थे? तो अभिनींद्र नाथ टैगोर जो थे वो भारत नामक प्रसिद्ध पेंटिंग के चित्रकार थे। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। तराइन के दूसरे लड़ाई मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच में लड़ी गई थी। तो किन के बीच में लड़ी गई थी? ग्यारह सौ बानवे में ये जो है दूसरी लड़ाई मोहम्मद गोरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच में लड़ी गई थी। तो ये ग्यारह सौ बानवे काफ़ी कम टाइम का है, तो इस तरह से याद कीजिएगा कि तराइन का युद्ध सबसे पहले हुआ। मोहम्मद गोरी जो है पहली बार आक्रमण करने आया था तो पृथ्वीराज चौहान से लड़ा, तो वो बहुत पहले का टाइम था ग्यारह सौ बानवे। इस तरह से आप इस क्वेश्चन को याद कीजिए। अगला क्वेश्चन, सल्तनत के पतन का मुख्य कारण किसका प्रवेश था? तो तैमूर का प्रवेश था। वो सल्तनत के जो पतन का मुख्य कारण तैमूर का जो है प्रवेश था, याद रखिएगा यहाँ पर आप लोग। हम्म, चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। कौन भारत का पहला रक्षा मंत्री था? सरदार बलदेव। चलिए अगला क्वेश्चन, फिनिक्स फार्म की स्थापना किसने की? महात्मा गांधी ने। और भारतीय मुस्लिमों के लिए पृथक राज्य हेतु पाकिस्तान शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? चौधरी रहमत अली ने।
जो है सबसे पहले पाकिस्तान शब्द का जो प्रयोग किया था, चौधरी रहमत अली थे। चलिए अगला क्वेश्चन, विश्व भारती विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की? रविंद्रनाथ टैगोर ने। लॉर्ड माउंटबेटन योजना का शुभारंभ कब हुआ? उन्नीस सौ सैंतालीस में लॉर्ड माउंटबेटन जो थे ये योजना स्टार्ट करी गई थी 1947 में। अगला क्वेश्चन आपका भगत सिंह व जगत, ठीक है, राजगुरु को फांसी कब दी गई? वो आपको टाइम था वो 23 मार्च 1931 को जो थी ये फांसी दी गई थी। लेकिन आपको पता है इनकी फांसी ने बहुत भारत को पूरा हिला कर रख दिया था। पूरी जो ब्रिटिश की जो जड़ें थी वो हिल चुकी थी। और फिर क्या था, इनका जो सपना था भार, भारत का स्वतंत्रता का, इन्होंने तो नहीं देखा, लेकिन इन्होंने जो सपना अपनी बंद आँखों से, अपनी खुली आँखों से जो देखा था, वो सपना ये जीवित रहकर तो नहीं देख पाए, लेकिन हाँ इनकी मृत्यु ने भारत की स्वतंत्रता को निश्चित कर दिया। अगला देख लेते हैं हमारा क्वेश्चन, तेरहवीं शताब्दी में राजस्थान के माउंट आबू में प्रसिद्ध दिलवाड़ा मंदिर किसने बनवाया था? विमल शाह ने बनवाया था। विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की? धर्मपाल ने की। अगला क्वेश्चन, आधुनिक भारत के संस्थापक के रूप में किसे सम्मानित किया गया? राजा राम मोहन राय। राजा राम मोहन राय का नाम आपने बहुत ज़्यादा सुना होगा, तो इनको भी याद रखिएगा। चलिए, भारत में अंग्रेजी शिक्षा किसने आरंभ की थी? मैकले ने भारत में अंग्रेजी शिक्षा की आरंभ की थी। चलिए, गुप्त वंश के अंतिम स्वीकृत सम्राट थे विष्णुगुप्त थे, ये स्वीकृत सम्राट थे। चलिए अगला देख लेते हैं, पश्चिम भारत के पुनर्जागरण के पिता कौन हैं? एम जी रानाडे। ठीक है, एम जी रानाडे जो है पश्चिम भारत के पुनर्जागरण के पिता। वैसे भी आपका पुनर्जागरण बहुत इंपॉर्टेंट था टॉपिक। चलिए अगला क्वेश्चन, राष्ट्रीय पुस्तक वंदे मातरम किस पुस्तक से ली गई थी? आपका उत्तर यहाँ पर है, यहाँ पर आनंद मठ है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन, कौन से यानी कि निम्नलिखित में से कौन से जो है कनिष्क के राजवैद्य थे? चरक जो थे वो कनिष्क के राजवैद्य थे। अगला क्वेश्चन जो हो जाएगा, सिंधु घाटी सभ्यता को किस नाम से जाना जाता है? हड़प्पा सभ्यता के नाम से जाना जाता है। इस हड़प्पा सभ्यता में मोहनजोदड़ो ये वाला इम्पोर्टेंट बहुत है, याद रखिएगा। हड़प्पा और मोहनजोदड़ो से आपको वहाँ पर एक कांस्य की मूर्ति और एक घर प्राप्त हुआ था। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसीलिए यहाँ पर डिस्कस कर दिया। हड़प्पा सभ्यता की मुख्य विशेषताएं नगर नियोजन था, जैसे कि यहाँ पर क्वेश्चन भी आ गया। अगला क्वेश्चन, निम्न में से किसे भारत रत्न और निशान पाकिस्तान दोनों मिले हैं? मोरारजी देसाई, ठीक है, भारत रत्न और निशान पाकिस्तान दोनों मिले हैं मोरारजी देसाई को। अगला क्वेश्चन, महात्मा गांधी के राजगुरु, राजनीतिक गुरु कौन थे? गोपाल कृष्ण गोखले थे। प्रसिद्ध गायत्री मंत्र किसके द्वारा बनाया गया था? विश्वामित्र के द्वारा बनाया गया था। अगला क्वेश्चन, कांचीपुरम में, ये तो आपका क्वेश्चन फिर से रिपीटेड है, कैलाश मंदिर का निर्माण करवाया था नरसिंहवर्मन ने। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं यहाँ पर, भारत के संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची में कितने विषय हैं? अनुसूचियां बहुत इंपॉर्टेंट थी और हैं मतलब आपके पेपर के लिए, तो यहाँ पर आपको ट्वेंटी नाइन यानी उनतीस विषय हैं उसमें। अभी अनुसूचियों को डिस्कस कर लिया जाएगा क्योंकि ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है। भारत संविधान की छठी अनुसूची के प्रावधान निम्नलिखित में से किस राज्य में लागू होते हैं? त्रिपुरा में लागू होते हैं। धन विधेयक भारत के संविधान के किस अनुच्छेद में परिभाषित किया गया है? अनुच्छेद 110 में, ठीक है, अनुच्छेद 110 जब हम पढ़ा रहे थे वहाँ पर आपको अनुच्छेद को लेकर पढ़ा रहे थे तो वहाँ पर इम्पोर्टेंट था, ये क्वेश्चन यहाँ पर भी आ गया। चलिए यहाँ पर देख लेते हैं, धन विधेयक के लिए कोई राज्य नहीं कह सकता कि वो पारित कर सकता है, लेकिन हाँ राज्य सुझाव दे सकता है और लोकसभा में इसे पारित किया जा सकता है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, निम्नलिखित में से कौन भारत में भाषाओं के आधार पर गठित पहला राज्य है? वो आपका आंध्र प्रदेश है। अगला क्वेश्चन, सर्वप्रथम संसदात्मक सरकार किस देश में आरंभ की गई? तो ग्रेट ब्रिटेन यूके में जो है सर्वप्रथम संसदात्मक सरकार की स्थापना जो है मतलब आरंभ करी गई थी। अगला क्वेश्चन, नागरिकता से संबंधित प्रावधान भारत के संविधान के किस भाग में किए गए हैं? भाग दो में किए गए हैं, ठीक है, भारत का संविधान भाग दो में इसका प्रावधान। चलिए नागरिकता से संबंधित भाग दो में इसका प्रावधान है। अगला क्वेश्चन, भारत की संविधान सभा की जो अंतिम बैठक की सही तिथि आपको 24 जनवरी 1950 थी। चलिए अगला क्वेश्चन, डॉक्टर अंबेडकर के अनुसार कौन सा अनुच्छेद भारतीय संविधान का सबसे महत्वपूर्ण अनुच्छेद है? अनुच्छेद बत्तीस, ये जो है सबसे भारतीय संविधान का सबसे महत्वपूर्ण अनुच्छेद है। ये आपका डॉक्टर अंबेडकर के अनुसार है, याद रखिएगा अनुच्छेद बत्तीस। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, मूलभूत अधिकार भारत के संविधान के किस भाग के अंतर्गत आते हैं? मूलभूत जो अधिकार हैं वो भाग तीन के अंतर्गत आते हैं। भारत में राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो ये आपका हो जाएगा चौ, ये आपका हो गया यहाँ पर भारत में पंचायती राज दिवस किस तारीख को मनाया जाता है, वो आपको यहाँ पर हो जाएगा चौबीस अप्रैल को। पंचायती राज, ये पंचायती राज इम्पोर्टेंट है, आपके सिलेबस में बहुत अच्छे से है। चलिए अगला देख लेते हैं। अटलांटिक में उष्णकटिबंधीय चक्रवातों को कहा जाता है हरिकेन। ग्रैंड कैनियन नामक विश्व की सबसे बड़ी घाटी यहाँ पर कोलोराडो कोलोराडो है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। महाराष्ट्र में कौन सी झील का रंग बदलकर गुलाबी हो गया है? बहुत चर्चा में है लोनार का। चलिए लोनार की जो झील है वो वहाँ पर बदल कर वो उसका पानी जो है गुलाबी हो गया है। पारादीप पोर्ट किस नदी के डेल्टा पर स्थित है? उत्तर होगा महानदी। भारत में अब तक कितने रामसर संरक्षण सूचीबद्ध किए गए हैं? तो ट्वेंटी सेवन यानी कि सत्ताईस। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। हिंद महासागर में सबसे छोटा द्वीप जो है देश कौन सा है? तो मालदीव सबसे छोटा है। और कौन सा बाँध दुनिया का सबसे लंबा मिट्टी का बाँध है? हीराकुंड बाँध जो है दुनिया का सबसे लंबा मिट्टी का बाँध है। भारतीय पूर्वी तटीय मैदान की दक्षिणी भाग को क्या कहा जाता है? कोरोमंडल तट कहा जाता है। ये आपका बहुत इंपॉर्टेंट है, ये सब आप देख लीजिए। दामोदर नदी किस स्थान पर बढ़ रही है? छोटा नागपुर पठार है, यहाँ पर दामोदर नदी काफ़ी बढ़ रही है। पालघाट कौन से दो राज्यों को जोड़ता है? केरला और तमिलनाडु को पालघाट जो है जोड़ता है। अगले आप देख लेते हैं, बहुत ज़्यादा जो पूछे गए हैं उनको एक बार डिस्कस कर लें। लास्ट आपका रिवीजन है, अब इसके बाद रिवीजन में आपको शायद अगर कोई इंपॉर्टेंट लगेगा तो हम यहाँ पर आपको वीडियो दे देंगे। चलिए, वरना तो आपका काफ़ी सिलेबस कंप्लीट है। भारतीय संविधान के विकास का थोड़ा सा संक्षिप्त परिचय, क्योंकि यहाँ से पूछा जाता है, इंपॉर्टेंट बहुत है। सत्रह सौ सत्तावन की प्लासी की लड़ाई, सत्रह सौ चौंसठ के बक्सर का युद्ध को अंग्रेजों द्वारा जीत लिए जाने के बाद, यहाँ पर प्लासी की लड़ाई सत्रह सौ सत्तावन और बक्सर का युद्ध सत्रह सौ चौंसठ, ये दोनों इंपॉर्टेंट, ठीक है, सत्तावन और चौंसठ ये इंपॉर्टेंट आपकी डेटेज हैं, याद रखिएगा। अंग्रेजों द्वारा जीत लिए जाने के बाद बंगाल पर ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने शासन पर शिकंजा कसा। इसी शासन को अपने अनुकूल बनाए रखने के लिए अंग्रेजों ने समय समय पर कई एक्ट पारित किए, ठीक है, वो अब हम देख लेते हैं कि इन्होंने क्या-क्या किया है। ये इंपॉर्टेंट है, इसीलिए यहाँ पर रखा गया। सत्रह सौ तिहत्तर में इन्होंने रेगुलेटिंग एक्ट लेकर आए और इसमें क्या हुआ कि इन्होंने क्या किया, ईस्ट इंडिया कंपनी के जो कार्य थे उनको नियमित और नियंत्रित किया और जो था ब्रिटिश सरकार द्वारा उठाया गया पहला कदम था ये, यही काम उन्होंने पहले किया, अर्थात कंपनी के शासन पर जो है संसदीय नियंत्रण स्थापित कर लिया। यानी कि जो अभी तक कंपनी राज कर रही थी या पूरा ब्रिटिश शासन ने भारत पर राज करने का पूरा सा बन बना लिया। अगला क्वेश्चन देख ले, मतलब अगला आप देख लेते हैं कि इसके द्वारा पहली बार कंपनी के प्रशासनिक और राजनीतिक कार्यों को मान्यता मिली और इसके द्वारा केंद्रीय प्रशासन की नींव रखी गई। चलिए, अब उन्होंने पूरा ब्रिटिश शासन ने यहाँ पर राज करने का सोचा।
सोचा नहीं, एटलीस्ट करने लगे थे। विशेषताएँ बता देते थोड़ा सा कि यहाँ पर क्या है, जो इस अधिनियम है बंगाल के गवर्नर को बंगाल का जो गवर्नर जनरल पद नाम दिया गया था, मुंबई और मद्रास के गवर्नर जनरल के अधीन किया गया, यानी कि अब सबंडर में हो गया किसके, बंगाल के गवर्नर के तहत। और इस एक्ट के तहत क्या हुआ, गवर्नर जनरल वारेन हेस्टिंग थे, ठीक है, वारेन हेस्टिंग जो थे इसके जो थे वो इनका गवर्नर जनरल थे। अगला चीज़ देख लेते हैं यहाँ पर, इस एक्ट के अंतर्गत कलकत्ता प्रेसिडेंसी में एक ऐसी सरकार स्थापित की गई जिसमें गवर्नर जनरल और इसकी परिषद के चार सदस्य थे और जो था सत्ता के उपयुक्त रूप में करते थे। फिर यहाँ पर देख लेते हैं अगला पॉइंट में कि जो था इस अधिनियम के अंतर्गत कलकत्ता में सत्रह सौ चौहत्तर में एक उच्च न्यायालय की स्थापना करी गई। यानी कि वहाँ से आपको क्वेश्चन ये पूछा जाएगा कि कल कहाँ पर और कब हाई कोर्ट की स्थापना सर्वप्रथम करी गई, तो कलकत्ता में सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में उच्चतम न्यायालय की स्थापना की गई। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है बहुत, जिसमें मुख्य न्यायाधीश और तीन अन्य न्यायाधीश थे, यानी कि चार पूरे थे। प्रथम मुख्य न्यायाधीश सर एलिजाह इम्पे थे और तीन न्यायाधीश चैम्बर्स, लिमेंटर्स और लिमेंटर और जो थे यहाँ पर हाइट, चलिए तीन थे इधर। अगला आप देख लीजिए, इसके जो तहत कंपनी कर्मचारियों को निजी व्यापार करने और भारत लोगों से उपहार रिश्वत लेना प्रतिबंधित कर दिया गया। चलिए ये भी हो गया। अब यहाँ पर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के माध्यम से कंपनी पर नियंत्रण सशक्त हो गया। ठीक, देख लीजिए, इसे भारत में राजस्व नागरिक सैन्य मामलों की जानकारी ब्रिटिश सरकार को देना आवश्यक हो गया। तो यानी कि पूरा उन्होंने निगरानी रखना स्टार्ट कर दिया भारत पर। चलिए, एक्ट ऑफ सेटलमेंट यहाँ पर ये सत्रह सौ इक्यासी में रेगुलेटिंग की जो कमियाँ थी उनको ख़त्म किया और बंगाल, बिहार, उड़ीसा में जो था विधि बनाने का प्रावधान किया। अब अगला देख लेते हैं पिट्स इंडिया एक्ट। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछ लिया जाता है कि इस पिट्स इंडिया एक्ट का पारित हुआ तो सत्रह सौ चौरासी में। इसमें क्या हुआ, दोहरे प्रशासन का प्रारंभ हुआ, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स यानी व्यापारिक मामलों के लिए और बोर्ड ऑफ कंट्रोलर राजनीतिक मामलों के लिए। तो ये आपका बहुत इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट। फिर सत्रह सौ जो तिरानवे था इसमें चार्टर एक्ट आया, इसमें कर्मचारियों को जो वेतन आदि था वो भारतीय राजस्व में से देने की व्यवस्था करी गई। फिर अठारह सौ तेरह में क्या हुआ, चार्टर एक्ट अधिनियम जो था उसमें क्या हुआ कि कंपनी के अधिकार बीस वर्षों के लिए बढ़ा दिया और कंपनी के भारत साथ जो था व्यापार के जो करने का एकाधिकार को छीन लिया। अब यहाँ पर किंतु उसे चीन के साथ व्यापार एवं पूर्वी देशों के साथ चाहे व्यापार संबंध में बीस वर्षों के लिए जो था वो था, वहाँ पर निश्चित कर दिया। यहाँ पर आपका देख लीजिए उन्नीस सौ पैंतीस का भारत शासन अधिनियम, ये बहुत ही महत्वपूर्ण हमारे शासन की नींव, तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है उन्नीस सौ पैंतीस का अधिनियम। इसमें तीन सौ इक्कीस अनुच्छेद और दस सूचियाँ थीं। इसमें से इंपॉर्टेंट देख लीजिए, अखिल भारतीय संघ ग्यारह ब्रिटिश प्रांत, छह चीफ कमिश्नर के क्षेत्रों उन विदेशी रियासतों से मिलकर बनना था जो स्वेच्छा संघ में सम्मिलित हों। ये तो आपका हो गया। इम्पोर्टेंटली और देख लेते हैं प्रांतीय स्वायत्तता, इसमें क्या था, प्रांतों में द्वैध शासन का अंत, ठीक है, जो द्वैध व्यवस्था वारेन हेस्टिंग के टाइम में आई थी उसको समाप्त करना था और उन्हें एक स्वतंत्र और सुशासित संवैधानिक आधार प्रदान किया गया। केंद्र में द्वैध शासन की स्थापना, अधिनियम विधा, ठीक है, इस अधिनियम में विधायी शक्तियों को केंद्र प्रांतीय विधानमंडलों के बीच विभाजित किया गया और इस तरह सूची, प्रांतीय सूची और समवर्ती सूची का निर्माण किया गया। यानी कि जो तीनों सूचियां थी हमारी यहाँ पर द्वैध शासन यहाँ पर बनी, चलिए ठीक है, यहाँ पर बनी और इनका जो कुछ था वो देख लेते हैं। जो तीन सूचियां हैं, परिसंघ सूची, प्रांतीय सूची और समवर्ती सूची, है ना, तो इनको देख लेते हैं। ये जो थी हमारी परिसंघ सूची, विधान मंडल को विधान बनाने के अनन्य शक्ति थी इसमें, और जिसको क्या कहते हैं, संघ सूची है ना, केंद्र सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची, कुछ इस तरह से आपका है। तो नौसेना, वायुसेना, जनगणना, ये सारे विषय हमारे केंद्र सूची के। प्रांतीय सूची में हमारे जो विषय हैं वो है पुलिस, प्रांतीय लोक सेवा और शिक्षा के। समवर्ती सूची वाले में जो है ये इसमें आपका हो गया दंड विधि प्रक्रिया, सिविल प्रक्रिया, विवाह एवं विवाह विच्छेद आदि, ये सारे विषय जो थे समवर्ती सूची के। चलिए अब यहाँ पर थोड़ा सा और देख लेते हैं। संविधान सभा की प्रमुख समितियां, इसमें संचालन समिति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद इसके अध्यक्ष हैं, यानी कि ये आपकी समितियां और ये आपके अध्यक्ष। संघीय संविधान समिति के पंडित जवाहरलाल नेहरू, प्रांतीय संविधान समिति के सरदार वल्लभ भाई पटेल, प्रारूप समिति के डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, संघ शक्ति समिति के पंडित जवाहरलाल नेहरू, मौलिक अधिकार और अधिकारों अल्पसंख्यकों संबंधी परामर्श समिति सरदार वल्लभ भाई पटेल। सबसे इम्पोर्टेंटली अब देखते हैं राज्य ध्वज, राष्ट्र ध्वज संबंधी तदर्थ समिति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। इसमें से एक क्वेश्चन प्रीवियस ईयर का है आपका, प्रारूप समिति, इसके अध्यक्ष जो थे वो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, पूछा गया है इसलिए बता दी आपको। मौलिक अधिकार में यहाँ पर आपको बहुत पूछा गया है, तो यहाँ पर समता और समानता का अधिकार अनुच्छेद चौदह से अठारह तक है आपका, स्वतंत्रता का अधिकार अनुच्छेद उन्नीस से बाईस तक, शोषण के विरुद्ध अधिकार जो है वो अनुच्छेद तेईस से चौबीस तक, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार अनुच्छेद पच्चीस से अट्ठाईस, संस्कृति शिक्षा संबंधी अधिकार अनुच्छेद उनतीस से अनुच्छेद तीस तक है, संवैधानिक उपचारों का अधिकार अनुच्छेद बत्तीस में है। इम्पोर्टेंट है, पढ़ लीजिएगा एक बार जरूर, रिवीजन है आपका। यहाँ पर, हम्म, यहाँ पर आपका थोड़ा सा, चलिए ये तो अब अच्छा स्लाइड गड़बड़ हो गई है। इस स्लाइड में आप थोड़ा सा देख सकते हैं। अनुच्छेद उन्नीस ए आपका बोलने की स्वतंत्रता के लिए है। अनुच्छेद उन्नीस बी जो ये आपका है, ये उन्नीस उन्नीस बी, ठीक है, ये आपका शांतिपूर्वक बिना हथियारों के एकत्रित होने के लिए है। और यहाँ पर जो इम्पोर्टेंट है वो बता दे रहे हैं। संघ बनाने की जो स्वतंत्रता थी वो उन्नीस सी में थी और उन्नीस बी उन्नीस सी बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए अब यहाँ पर आपको हो गया, अगला देख लेते हैं। पंचायती राज बहुत इंपॉर्टेंट, इसलिए यहाँ पर हमने इसको शामिल किया। लॉर्ड रिपन इंपॉर्टेंट देखिए आ गया अठारह सौ बयासी में इन्होंने स्थापना स्वशासन के लिए जो है मैग्ना कार्टा के हैसियत रखा, यानी कि ये स्वशासन का पिता, भारत रिपन को भारत में स्थानीय स्वशासन का पिता कहा जाता है। यानी यहाँ पर देख लीजिए पंचायत, यहाँ पर देख लीजिए दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को भारत के, यानी कि जब पंचायती राज व्यवस्था दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को भारत के प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू के द्वारा राजस्थान राज्य के नागौर जिले में हुआ। मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, पढ़ जरूर लीजिएगा। और जो था यहाँ पर देख लीजिए, हम्म, ग्यारह अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को पंडित जवाहरलाल नेहरू जो थे उन्होंने आंध्र प्रदेश राज्य में पंचायती राज का प्रारंभ किया था। ये इंपॉर्टेंट है और ये पूछा गया प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर, अगला इंपॉर्टेंट टॉपिक ये था तिहत्तरवां संविधान संशोधन। ये संशोधन आप लोग के लिए आप लोग देख लीजिएगा। अगर इसका पीडीएफ चाहिए तो ज़रूर आप मैसेज कीजिएगा, कमेंट कर दीजिएगा, आपको मिल जाएगा। चलिए लेते हैं आपसे विदा, मिलेंगे अगली वीडियो में अच्छे से रिवीजन के साथ। एक बार जरूर पूरा वीडियो रिवीजन कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर ले, शेयर नहीं किया शेयर कर दीजिए, लाइक तो करना मत भूलिए, लाइक करके ही जाइएगा। चलिए लेते हैं आपसे विदा, मिलेंगे अगली वीडियो में। Bye bye, take care.